कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। Hello everyone, my name is Prashant and you are watching newindianera और Last 30 Days की प्रॉपर स्ट्रेटजी class 12th के लिए। तो class 12th के बच्चे इस वक्त बहुत सारे ऊपर नीचे आने वाली समस्याओं के प्रॉब्लम्स में इस वक्त चल रहे हैं और बहुत सारी समस्याएं तुम्हारे सामने इस वक्त आ रही हैं। बहुत सारे कभी इधर प्रोटेस्ट हो रहा है, कभी इधर कुछ हो रहा है, कभी उधर कैंसिल एग्जाम करो, कभी ये पोस्टपोन करो, कुछ नहीं हो रहा है, ये भी नहीं, कोई सुन नहीं रहा है, कोई मतलब ही नहीं है। पढ़ाई में ध्यान देना इंपॉर्टेंट है। इस वक्त वही आगे बढ़ेगा जो पढ़ाई करेगा। वो बचपन में एक कहानी सुनी होगी ना कि हम इंसान इस दुनिया में कैसे आए, चालाकी के साथ, स्ट्रेटजी के साथ। जब दुनिया में डायनासोर्स का कहर मच रहा था पूरे आज से 7 करोड़ साल पहले, डायनासोर जब पूरे इस दुनिया में डायनासोर्स अपना राज जमा के रखे थे, तो अर्थ का टेम्परेचर बहुत इंक्रीज हुआ and due to that increment in the temperature सारे के सारे डायनासोर्स खत्म हो गए, पूरी दुनिया से पेरिश हो गए। पेरिश का मतलब नेस्तनाबूत हो गए, खत्म। तो जो एक चूहे जैसा दिखने वाला आज जो हम इंसान हैं, वो जमीन के अंदर जाके छुप गया और अपनी जान बचा लिया। डायनासोर सब मर गए। जब दुनिया का फिर से इवोल्यूशन हुआ, पेड़ पौधे आए, तो ये चूहा बाहर निकलता है, चूहे जैसा दिखने वाला कोई बाहर निकलता है, और फिर लैमूर, फिर इस तरीके से डेवलप होके आज हम इंसान हैं। तो जो चालाकी के साथ, जो छुप के इस वक्त स्टडी करेगा, ये आने वाली न्यूज, ये मीडिया, ये प्रोटेस्ट, ये वीडियो, वो ये ये सब में ध्यान ना दे करके जो बंदा शिद्दत से पढ़ाई करेगा वो बंदा डेफिनेटली आगे बढ़ेगा और उसके अच्छे मार्क्स आएंगे, वो अच्छा कुछ अचीव करेगा लाइफ में और डेफिनेटली उसे खुशी मिलेगी, टेंशन दूर होगा क्योंकि उसने पढ़ाई की है। आजकल के टाइम पे ना टेंशन तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन है कि हमारा कुछ पढ़ के नहीं हुआ, एग्जाम 15 तारीख से प्रैक्टिकल चालू। आखिर प्रैक्टिकल का टेंशन ही नहीं लेना है क्योंकि तुम्हारा खुद का कॉलेज है और वहीं पे खुद के टीचर रहेंगे, खुद का क्वेश्चंस, और हर एक कॉलेज का टीचर अच्छे मार्क्स देता है। 30 में से तुमको 25-24 पक्का मिलेगा, कोई इशू की बात ही नहीं है, ठीक है। तो आराम से मिलता है, उसका कोई टेंशन ही नहीं है। टेंशन है रिटर्न एग्जाम का, ठीक है। तो रिटर्न एग्जाम भी आसान ही होगा, लेकिन आसान होगा लेकिन क्वेश्चन तो 80 मार्क्स के, 70 मार्क्स के रहेंगे ना यार। तो उस चीजों पे ध्यान देना है तुम्हें, उस मुद्दे पे तुम्हें ध्यान देना है। तो चलो बात करते हैं कि किस तरीके से लास्ट के 30 डेज की यूटिलाइजेशन तुम करोगे, किस तरीके से उसका इस्तेमाल करोगे। चलो बात करते हैं Last 30 Days तुम किस तरीके से पढ़ोगे। देखो यार, तुम्हारे पास सिर्फ 3 दिन है, हर एक सब्जेक्ट को देने के लिए। तब जाके तुम उन तीन तीन दिन पढ़ते हो तो जाके तुम कहीं दस चैप्टर खत्म कर पाओगे। लेकिन क्या ऐसे तीन तीन दिन दे करके तुम एक पूरे सब्जेक्ट को खत्म कर पाओगे? Not possible. तुम्हारे पास सिर्फ तीस दिन है और कोई भी एक अच्छा इंसान तुम्हें यह नहीं कहेगा कि अब तुम ना फोकस करो चैप्टर की रीडिंग में। तो पहली सीख, चैप्टर की रीडिंग अब मत करना। MCQ point, concept building, particular topic को पढ़ना हो तो ही तुम रीडिंग करना, वरना रीडिंग मत करना, टाइम वेस्ट। दूसरी चीज, ट्राई करो कि सबसे ज्यादा जितना हो सके मॉडल पेपर सॉल्व करो। मार्केट में बहुत से मॉडल पेपर अवेलेबल हैं, किसी भी पब्लिकेशन का ले लो, सब अच्छे हैं, तुम्हें क्वेश्चन से मतलब है। पब्लिकेशन को लेके क्या करोगे, अचार डालोगे? सिर्फ क्वेश्चंस पे ध्यान देना है। तो मॉडल पेपर के क्वेश्चंस एक बार देखोगे, आइडिया लगेगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। मैंने आपको प्रीवियस ईयर 2013 से लेकर के सारे क्वेश्चन पेपर आपको ऑलरेडी दे दिए हैं, टेलीग्राम ग्रुप में डाल के रख दिया है, जाओ उन्हें पढ़ो, उसकी वीडियो भी बना दी है, तो शिद्दत से उसे अचीव करो। तो मॉडल पेपर से तुम्हें आइडिया लगेगा कि आखिर कितने लेवल के क्वेश्चंस तुम्हारे को एग्जाम में पूछे जाएंगे। दूसरी बात, maharashtra board ने तुम लोगों को क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड कर रखा है, तो क्वेश्चन बैंक तुम्हें मिल जाएगा maa dot A C dot in पे। यह वेबसाइट में जाने के बाद कहीं प्रश्न पेढ़ी लिख के आएगा, वहां पे class 12 क्लिक करके पूरे सब्जेक्ट के क्वेश्चन बैंक ले सकते हो। और question bank is most important. Question bank में भले लिखा हुआ है कि उसमें से कुछ नहीं है, बट अगर तुम वो सारे क्वेश्चंस करके जाते हो क्वेश्चन बैंक के सिर्फ क्वेश्चंस, आराम से 70% ट्वेल्थ बोर्ड में अचीव कर लोगे, आराम से, मतलब सिर्फ क्वेश्चन बैंक पढ़ के भी। तो आज से थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। वो कहते हैं ना कि अगर किसी चीज को तुम टाइम दोगे तभी तुम्हें कुछ चीजें मिलेंगी। अब 14 फरवरी आ रही है तो सारे बॉयज अपनी अपनी फ्रेंड को ज्यादा टाइम दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो? <laughs> तो टाइम दे रहे हो तभी ना सामने से रिस्पॉन्स आएगा। तो वैसे ही अगर इसको टाइम दोगे तो ये भी तुम्हें सामने से रिस्पॉन्स देगा। तो अब क्वेश्चन बैंक में बहुत से क्वेश्चंस हैं। अब जब बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, इतने सारे क्वेश्चंस को अगर तुम्हें पढ़ना है तो ऑब्वियस सी बात है 6-7 घंटे का दिन में कम से कम टाइम दो। रात में रिवीजन का टाइम दो, जो दिन में पढ़ा उसे रात में रिवाइज करके सो जाओ, फिर सुबह उठो नए क्वेश्चन पढ़ो, फिर रिवाइज करो, फिर सो जाओ। तो ये करना पड़ेगा ना यार, ठीक है। तो तुमको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा चीजों को, टाइम दोगे तभी आगे बढ़ोगे, इस चीज को समझ के रखो अच्छे से। तो क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चंस तुम्हें सॉल्व करने हैं, ठीक है। फिर ध्यान दो, अब जरूरी नहीं ये ख्वाब छोड़ दो कि सारे चैप्टर करके जाएंगे।
एक बुद्धिमान और स्ट्रेटजी वाला बंदा बनो। सारे चैप्टर पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। तुमने पांच चैप्टर याद किए अब तक, पांच चैप्टर पे फोकस करो। ट्राई करो कि वो पांच चैप्टर तुम्हें भूलना नहीं चाहिए। तो वो जितने भी पांच चैप्टर हैं वो सारे के सारे पांच चैप्टर्स का रिवीजन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब वो चाहे कोई भी चैप्टर तुमने किया हो, मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर की वीडियो भी ऑलरेडी बना रखी है तुम्हारे लिए, तो उस वीडियो को देख लो जाके। चाहिए तो वापस से एक बार और वीडियो बना दूंगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चैप्टर कौन कौन से हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो के, तो वो भी बना दूंगा। लेकिन इस वक्त नया चैप्टर पढ़ना बुद्धिमानी वाली बात नहीं है। पंद्रह फरवरी से पेपर है प्रैक्टिकल, और चार मार्च से तुम्हारा तीस दिन के बाद तुम्हारा रिटन पेपर है। रिटन पेपर पे ज्यादा फोकस करना है। तो इसके लिए जो पांच से छह चैप्टर भी अगर तुमने सात चैप्टर भी पढ़ रखे हो तो तुम्हें उसका रिवीजन करना है। ट्राई करो कि उसके मेरे यूट्यूब चैनल में वन शॉट वीडियो सारे डाले हुए हैं, दो से ढाई घंटे के अंदर पूरा चैप्टर फिनिश, उसकी प्रॉपर नोट्स। अब डिटेल वीडियो तो देख नहीं सकते, टाइम कम है, तो डिटेल वीडियो भी डाला हुआ है, देखना है देख लो, पर्टिकुलर टॉपिक तो देख ही सकते हो, बट वन शॉट देख के पूरे चैप्टर को रिवाइज करने का, फिर क्वेश्चन बैंक से उसके सारे क्वेश्चंस पढ़ने का, उनको समझने का, राइटिंग वर्क करने का, एंड देन मॉडल पेपर से अपनी कैपेसिटी प-, पता करने का कि आखिर तुमको कितना आता है, कितना तुमने सीख रखा है। ये तरीका होना चाहिए। कैसे करोगे? सबसे पहले जैसे कि मान लो अगर रोटेशनल डायनेमिक चैप्टर चालू करते हो या सॉलिड स्टेट कोई भी, तो सबसे पहला स्टेप क्या करोगे, उसका पूरा वन शॉट देख लो। वन शॉट देखने के बाद जो क्वेश्चन बैंक के सारे क्वेश्चन है वो कर लो, फिर एक्सरसाइज पे ध्यान दो। अब देखो, अब तुम बोलोगे भैया इतना सारा हमारा पढ़ के थोड़ी हो पाएगा एक ही बार में, तो तुम, मैंने तुमको क्या बोला कि अभी जितने चैप्टर तुमने पढ़ रखे हैं उन्हीं को रिवाइज करना है। नया चैप्टर तो तुम कर ही नहीं पाओगे तीस दिन में, टेंशन बहुत ज्यादा है यार। नया चैप्टर करके क्या ही कर पाओगे, जितना पहले पढ़ा उसको रिवाइज करना है। और पहले ही कुछ नहीं पढ़ा है तो भैया तुम, तुम्हारे चरण कहाँ है दिखाओ जरा हमें, ठीक है। तो अगर पहले ही कुछ नहीं पढ़ा है तो अब तीस दिन में ट्राई करो कि क्वेश्चन बैंक के सारे क्वेश्चंस याद कर लो। जिसने कुछ नहीं पढ़ा है, जिसको एबीसीडी भी नहीं आती है अपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की, सो ट्राई करो कि क्वेश्चन बैंक के सारे क्वेश्चंस के आंसर, एमसीक्यू, ये सब कुछ पे ज्यादा ध्यान दो। बीस मार्क्स भी निकाल लोगे ना तो तीस में से पच्चीस मिल जाएगा, पैंतालीस मार्क्स मिलके पास हो जाओगे तुम लोग। नाइंटी तो आएगा नहीं, सपने मत देखो इतना, ठीक है। तो क्वेश्चन बैंक और एक्सरसाइज पहले से पढ़ के रखे हो तो उसको रिवाइज करना है वन शॉट देखने के बाद। एंड देन मॉडल पेपर दुकान में मिलता है, शॉप में खरीदो और मॉडल पेपर से पता करो कि तुम्हें कितना आता है। क्वेश्चंस को देखो और रीड करो। भाई अगर तुमको समझता है कि नहीं समझता है, क्योंकि वैसे ही क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में मिलेंगे। तुम मॉडल पेपर की जगह में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, वो मैंने तुम्हें पहले ही प्रोवाइड कर दिया 2013 से लेके अब तक। अब जितने मॉडल पेपर का जो तरीका है, पैटर्न है question previous year question paper का, वो अलग हो सकता है, लेकिन अंदर के क्वेश्चन सेम है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चंस पे ज्यादा ध्यान दो, ठीक है? क्योंकि टीचर्स भी तो पुराने ही है ना, वही टीचर क्वेश्चन पेपर बनाएंगे ना, तो वैसे ही क्वेश्चन आएंगे ना, ठीक है? तो उन क्वेश्चंस पे ध्यान दो, ठीक है? टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से ले सकते हो। तो इस तरीके से अगर पढ़ते हो Last 30 Days में आगे जाओगे। मिनिमम 6 से 7 घंटे की स्टडी अब तुम्हें देनी पड़ेगी, मॉडल पेपर 1 घंटे पढ़ना पड़ेगा और नाइट में तुम्हें रिवीजन करना पड़ेगा, नाइट में तुम्हें सोने से पहले रिवीजन करना पड़ेगा। बहुत से बच्चे कहते हैं हमारा प्रीलियम एग्जाम आ रहा है तो देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? अरे भाई प्रीलियम एग्जाम दोगे तो पता चलेगा कि आखिर तुम बोर्ड में कितना उखाड़ पाओगे, तुम्हारी कैपेसिटी तुम्हें मालूम पड़ेगी। तो प्रीलियम एग्जामिनेशन देना बहुत जरूरी है, उसे तुम्हें देना ही चाहिए। तो प्रीलियम एग्जाम सब बच्चे देंगे, कितने मार्क्स आते हैं आखिर पता तो चलेगा कम से कम, समझ गया? ट्राई करो कि बायोलॉजी के डायग्रामेटिक क्वेश्चन ज्यादा करो, मैथ्स के फॉर्मूला याद करो, देन क्वेश्चन को सॉल्व करो, समझा? Topper बच्चे मिसेलेनियस भी पढ़ के जाओ, फिजिक्स केमिस्ट्री के जो न्यूमेरिकल हैं और थियरी पे ज्यादा फोकस करो। एक्सरसाइज क्वेश्चन भी बहुत जरूरी है, सबका मत सुनते बैठो, एक्सरसाइज करके जाओगे तो बाकी के सब भी अच्छे से आएंगे, क्योंकि वहां से क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं है न्यूमेरिकल क्वेश्चन एक्सरसाइज से नहीं आता, थियोरेटिकल क्वेश्चन एक्सरसाइज से बहुत ज्यादा आते हैं, तो वो करो। क्वेश्चन बैंक इनफ है, क्वेश्चन बैंक में मस्त क्वेश्चन दिया हुआ है, ढूंढो, करो, पढ़ो और आगे बढ़ो। तो ये तरीके फॉलो करोगे आगे जाओगे। जितने चैप्टर हैं उन्हें भूलने मत देना। Revision revision revision, practice makes man perfect, इस लाइन को हमेशा ध्यान रखना। तो गाइज मिलेंगे नेक्स्ट वाली वीडियो में। अगर आपको आपके लाइफ में इस वीडियो ने अगर थोड़ी सी भी वैल्यू ऐड की होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना, और कमेंट बॉक्स में बताना कि तुम्हें इस वक्त क्या चाहिए, क्योंकि अब लास्ट के दिन आ रहे हैं तो किसी भी चीज की डिमांड हो हम लोग करवा के देंगे, पूरी हमारी टीम है टीचर्स की, सब आपको प्रोवाइड करके देंगे। तो thank you so much for watching this video, thanks a lot, bye bye, take care.